आप उन अपराधियों को पकड़ के सरेआम सूली पे चढ़ाते ना तो काश आज मैं बीजेपी जिंदाबाद बोलता। तो लोग है ना, इंसान के अंदर से इंसानियत मर गई और वहाँ एक हैवानियत पैदा हो गई। अभी अदर देश के अंदर तुम देख लो कि रेप करने की सजा सीधा सर तन से जुदाई कर देते। देवी फूलन देवी के साथ जो जुल्म हुआ, फिर बाद में बदले की भावना बनी और वो कहाँ तक अंजाम किया गया ना। अब ये जो कांड हुआ है, क्या पार्ट टू नहीं बन गया फूलन देवी का? इसको इंसाफ कौन दिलाएगा? ऐसे सिविलियंस को है ना जीने का कोई अधिकार नहीं हिंदुस्तान में, ऐसे गांव को जीने का अधिकार नहीं है जो एक देवी की इज्जत नहीं कर सकता, एक औरत की इज्जत नहीं कर सकता। और तुम बीजेपी की सरकार वहां पे चला रहे हो ना, अगर तुम्हारे हाथ में बुलडोजर चलाने का पावर है, काउंटर कराने का पावर है, तो ऐसे लोग को बीच चौराहे पे फांसी देने की भी पावर था तुम्हारे हाथ में। कहां गई तुम्हारी पावर था? साले बीड़ी के कारखाने के मजदूरों की शकल।
MUMBAI TV हर खबर सच के साथ।
मैं हूं Afzal Shaikh और आप देख रहे हैं MUMBAI TV। हमने आपको बीती खबर में बताया था कि मणिपुर में जो समाज के कुछ ऐसे दरिंदे थे जिन्होंने महिलाओं को, अ, रोड पर नंगे घुमाया और साथ ही साथ उनके साथ गैंगरेप किया और वीडियो भी वायरल किया। अब ये मैतेई समाज का जो ये तमाम, अ, घिनौना और काफ़ी दरिंदगी और इंसानियत को शर्मसार करने वाला जो वीडियो था, इस वीडियो को लेकर अलग-अलग, अ, जो है तमाम राजनीतिक दल हो या बॉलीवुड से जुड़े हुए लोग हो, वो सारे लोगों ने इसको रि-, वि-, निषेध किया, विरोध किया। लेकिन विरोध के बावजूद, प्रधानमंत्री के बोलने के बावजूद अब तक कोई ठोस कार्रवाई नहीं की गई है। इसको लेकर नदीम खान हमारे साथ मौजूद है, जो कि अक्सर बातों को लेकर, अ, प्रशासन तक जागरूक तो करते हैं, लेकिन आपने ये वीडियो देखा, क्या लगा आपको देखकर?
अस्सलाम वालेकुम, जय हिंद, जय महाराष्ट्र। मणिपुर के अंदर जो एक इतनी घटिया घटना घड़ी है, इसके ऊपर तो सबसे पहले भारत सरकार की जो केंद्र सरकार है और वहाँ पे बीजेपी सरकार है ना, उनको शर्मसार हो जाना चाहिए।
हाँ, हाँ।
देखिए ये कांड क्यों बढ़ा हुआ हो रहा है। सबसे पहले <clears throat> जब से 2014 के अंदर कैबिनेट के अंदर और केंद्र सरकार बीजेपी की बनी, जब से छूट दी गई हर चीज़ में, हिंदू मुसलमान मुद्दे हो या अदर केसेस के मुद्दे हो, उनको छूट दे दिया गया, तो लोग है ना, इंसान के अंदर से इंसानियत मर गई और वहाँ एक हैवानियत पैदा हो गई। अभी अदर देश के अंदर तुम देख लो कि रेप करने की सज़ा सीधा सर तन से जुदाई कर देते, सीधा ये फैसला है। अब हिंदुस्तान के अंदर मणिपुर में जो आग दहक रही है, ये क्यों ना दहके आग? एक दो लड़की को पूरा गांव, पूरे वस्त्र उसके उतार के, पूरे कपड़े उसके उतार के गैंग रेप किया जाता है।
और उसको जलील किया जाता है, तो बीजेपी सरकार, वहाँ पे बीजेपी सरकार है ना, law and order Shri Amit Shah ji क्या कर रहे थे?
हाँ हाँ CM BJP
वहाँ पे पूरे गांव पे कर्फ्यू लगा करके जो गुनहगार थे उनको निकाल के जैसे शरेआम ये घटने को अंजाम दिया उन्होंने, उसको अगर आप उन अपराधियों को पकड़ के शरेआम सूली पे चढ़ाते ना, तो काश आज मैं बीजेपी जिंदाबाद बोलता। आज मैं बोलता कि वाकई में ये बीजेपी सरकार ने कुछ काम किए कि गुनहगारों को उसके अंजाम तक पहुंचाइए। लेकिन ऐसा नहीं होता है ना भाई, डिबेट पे कुछ और बोल दो या कोई और बात करके टिप्पणी कर दो। उस लड़की का रेप हुआ, दरिंदगी हुई, उसे जलील किया गया। आज मैं एक चीज़ बोलूँगा, जैसे कि मैं बोलना नहीं चाहता था, लेकिन सुन लो, एक बैंडेड क्वीन मूवी निकली थी, जैसे कि सब लोगों ने देखा,
फूलन देवी।
फूलन देवी। इस देश के अंदर बुरके में औरत हो या घूंघटे में, उसे देवी का रूप माना जाता है। देवी फूलन देवी के साथ जो जुल्म हुआ, फिर बाद में बदले की भावना बनी और वो कहाँ तक अंजाम गया गया ना। अब ये जो कांड हुआ है, क्या पार्ट टू नहीं बन गया फूलन देवी का? इसको इंसाफ कौन दिलाएगा? मणिपुर के वो घटिया लोग, तुमको शर्म नहीं आई कि देश में लड़कियों की ये इज्जत जो शर्मसार कर दी है?
आप जो बोल रहे हो कार्रवाई की मांग, तो प्रधानमंत्री ने भी इस पर बोला है कि कानूनी कार्रवाई होगी, तो क्या आप उनके कार्रवाई से खुश नहीं हो रहे आप?
भाई अब तो मैं इंडिया और इंडियन पीनल कोड के ना इस काम से और ये कार्रवाई से बिल्कुल खुश नहीं हूँ। पहले रेप कर दिया जाता है, फिर दस साल उसका ट्रायल चलता है, फिर निर्दोष, फिर कन्विंसिंग। ये भाई दस साल का सब्र मुझे नहीं पसंद है। रेप की तो एक ही सज़ा होनी चाहिए। वो तो साफ दिख रहे हैं ना गुनहगार, उस बच्ची के साथ में क्या कर रहे, उस औरत के साथ में, उनको उठाओ, फांसी की सज़ा दो। अपना देश फांसी कहता है ना। अरे तो मैं तो बोलता हूँ हमारी आर्मी को बोलो, ऐसे सिविलियंस को है ना जीने का कोई अधिकार नहीं हिंदुस्तान में, ऐसे गांव को जीने का अधिकार नहीं है जो एक देवी की इज्जत नहीं कर सकता, एक औरत की इज्जत नहीं कर सकता। और तुम बीजेपी की सरकार वहां पे चला रहे हो ना, अगर तुम्हारे हाथ में बुलडोजर चलाने का पावर है, काउंटर कराने का पावर है, तो ऐसे लोग को बीच चौराहे पे फांसी देने की भी पावर था तुम्हारे हाथ में। कहाँ गई तुम्हारी पावर था? अब वोट मत देखो बॉस, अब वोट पे नहीं, अब ये ना इंसाफ पे चलेगा। इस देश का सरकार है ना इंसाफ पे खड़ा होगा।
अब बातों पे नहीं चलेगा। पहली बात तो ये जो है ना, अव्वल छोटी छोटी गलतियों को माफ़ कर देते हैं ना भाई, ये बड़ी घटना घट गई। ये असम है ना, असम असम में 2011 में भी है ना बहुत बड़े दंगे भड़के थे ऐसे, है ना। औरतें भीख मांग मांग करके ना अपनी मदद के लिए गुहार लगा रही थी, लेकिन वो जाहिल साले मणिपुर वाले साले बीड़ी के कारखाने के मजदूरों की शकल, तुमले की शकल के, हराम की जात के साले, ये घटिया किस्म के इंसान है भाई। बॉलीवुड कुछ भी बोले, हाँ, और कोई भी कुछ भी बोले, शर्म की बात तो ये है कि हमारी सरकार हमको हंसने पे मजबूर कर दे रही है कि हमारी बेटियां सेफ नहीं है।
अगर ये कोई राजनेता की बेटी होती तो वो टाइम कैसी कार्रवाई होती, क्या सोचते हो?
क्या यार राजनेता, इसकी भैंस की राजनेता भी तो हमारे वोट से बना है ना।
नहीं, उनकी बेटी होती तो अभी ये साधारण है,
उनकी बेटी होती, उनकी बेटी होती तो अभी वहाँ पे ना, जैसे फूलन देवी ने सौ ठाकुरों को ठोक दिया था ना, तो अभी तक वो गांव पूरा ठुक गया होता था, क्योंकि पावरफुल है ना। पहले नेता भीख मांगता है वोट के मांगने के लिए।
तो वो टाइम पे मतलब कानूनी कार्रवाई नहीं होती, यानी दस साल वो सलाखों के पीछे रोटी नहीं खाते,
पे कैसा होती, बाहुबलियों के घर में जगह पे फैसला होता है, सीधा काउंटर क्या, सीधा उल्लू की मार देते।
सीधा इनकाउंटर।
ये और दुनिया यही कहती कि भाई सही किया। इतना बड़ा वीडियो देख के एक बात बताओ, एक बाप एक भाई, सपोज तुम्हारे माँ क्या, अगर हमारी तो, तो पूरी इंडिया की बेटी है वो, पठान की बेटी के साथ ऐसा हुआ रहता था ना, पूरे गांव को जला दिया रहता था, पूरे गांव को। और जरा भी डर और जरा भी भीत नहीं होती थी मुझे। वो जो हो रहा है ना वहाँ पे, ये इनकी कमजोरी के वजह से, ये इनके ना बस खाली है ना भाइयों बहनों करने की वजह से हो रहा है, ठीक है ना। कहाँ गई यार ये जनता? क्या यार ये जनता सो रही है क्या हिंदुस्तान की? क्या हो गया तुम्हारे को? जागो, आज नहीं जागोगे तो जिंदगी भर है ना सो जाओगे।
तो इसका जो आप बोल रहे हो कानूनी कार्रवाई या जो भी सज़ा है, वो क्या उन्हीं महिलाओं के हाथों अगर देंगे तो अच्छा होगा?
देखिए, इंसाफ चाहिए, चाहे उनके हाथ से दिलाओ, चाहे उन औरतों के सामने उनको सूली पे लटकाओ। अव्वल तो इंडिया छोड़ो, बाहर की कंट्री के अंदर देख लो, रेप करने वाले को बीच रोड पे बाजार पे काटा जाता है। मैं नरेंद्र मोदी जी ने अगर बहुत ज़्यादा पछतावा दिखाया है ना, तो ये कानून लागू यहीं से होगा। ये गांव के कितने लोग हैं, बीस पच्चीस लोग थे जो गैंग रेप किए, उन सबको सूलियों पे लटकाओ, क्रेन पे लटकाओ, सजा दे दो जगह पे, हम संतुष्टि है। वरना मणिपुर में सरकार खतरे में आएगी। मैं तो देशवासियों से कहूंगा कि तुम ऐसी सरकार को वोट ही मत दो जो तुम्हारी रक्षा नहीं कर सकती है।
दो महिलाओं की जो बात आई थी, जिस तरीके से नदीम खान ने पूरे कानूनी कार्रवाई को लेकर ये कहा है कि तुरंत जो है ऑन द स्पॉट फैसला होना चाहिए। ये देखना है कि अब ये जो मामला चला तो पूरा सुर्खियों में, लेकिन इसका अंजाम और इसकी जो सज़ा है वो किस तरीके से आरोपियों को मिलती है। Cameraman Nawaid Qureshi के साथ Afzal Shaikh, MUMBAI TV.